नमस्कार। दी Public India में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं Akhil Swami जो आपके सामने बात प्रस्तुत करना चाहता हूँ, जो माननीय मोदी जी ने तीन दिन पहले एक साक्षात्कार में कहा, साक्षात्कार में उन्होंने ये कहा कि चुनावी बॉन्ड हम बहुत अच्छे मकसद से लाए थे, काले धन को रोकने के लिए लाए थे, और जो लोग इतरा रहे हैं, जो लोग ये कह रहे हैं कि चुनावी बॉन्ड काला धन बनाने का एक तरीका था, वो लोग पछताएँगे और अब जो चुनाव में पैसा लगेगा वो काला धन लगेगा, ये माननीय मोदी जी ने कहा। अब जरा इस बात की विवेचना कीजिए, क्या देश के लोकतंत्र में जो व्यवस्था बनाई गई है, जो संविधान में बनाई गई है कि एक तो प्रशासन तंत्र है जिसमें ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, सरकारी अधिकारी होते हैं, एक जुडिशरी होती है, एक लोकतांत्रिक रूप से चुने हुए नेता होते हैं, लोग होते हैं, पार्लियामेंट होती है, असेंबली होती है, और एक चौथा स्तंभ जिसको कहते हैं वो जर्नलिज्म होता है। ये चार स्तंभ हैं और इन चारों स्तंभों का काम यह है एक दूसरे को चेक करते रहें। जहाँ किसी से कोई गलती हो तो दूसरा उसको चेक कर सके। ये लोकतंत्र की, हिंदुस्तानी लोकतंत्र की सबसे बड़ी खूबसूरती थी जो संविधान में बनाई गई। अब आप देखें, जो सरकारी अधिकारी होते हैं वो अगर एक बार सर्विस में आते हैं तो 30-35 साल सर्विस में रहते हैं, जब तक कि कोई अलग तरह का काम वो न कर दे तब तक उनकी नौकरी रहती है, सरकारी नौकरी में उनकी सुरक्षा रहती है। तो उनके निरंकुश होने की बहुत ज्यादा संभावना है, क्योंकि उनके निरंकुश होने की बहुत ज्यादा संभावना है, इसलिए उनके ऊपर एक मंत्री होता है, जो मंत्री होता है और ब्यूरोक्रेसी जो है वो मंत्री को रिपोर्ट करती है, चीफ मिनिस्टर को रिपोर्ट करती है, और मंत्री और चीफ मिनिस्टर को अधिकार होता है कि ब्यूरोक्रेट का ट्रांसफर कर दे। तो अगर ब्यूरोक्रेट निरंकुश हो जाए और गलत निर्णय लेने लगे, जनता की भावना के अनुकूल निर्णय न ले, तो ये जो पॉलिटिकल नेता हैं जो कि मंत्री होते हैं, ये उसे ट्रांसफर कर सकते हैं, उसे पद से हटा सकते हैं। तो ये कंट्रोल हुआ, ये ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर लोकतंत्र का कंट्रोल हुआ। अच्छा, लोकतंत्र में अपने अंदर भी एक कंट्रोल है, विधानसभा है, लोकसभा है, राज्यसभा है, विधान परिषद है, जिसमें सत्ता पक्ष भी है, जिसमें विपक्ष भी है।
अब सत्ता पक्ष निरंकुश ना हो जाए, इसके लिए विपक्ष अपनी बात लोकसभा, राज्यसभा में, विधानसभा में कह सकता है और उनको कॉर्नर कर सकता है। और आज संचार माध्यमों के खुले होने की वजह से पूरी दुनिया उसको देख सकती है। पूरी दुनिया देख सकती है कि जो बात सत्ता पक्ष कह रही है और जो बात विपक्ष कह रहा है, उसमें सही बात किसकी है और जनता उसको ऑब्जर्व करती है। और ये लोग जो सत्ता पक्ष में आते हैं या विपक्ष में आते हैं, इन्हें हर पाँच साल के बाद इलेक्शन लड़ना पड़ता है, राज्यसभा में छह साल के बाद और बाकी जगह पाँच साल। इसका मतलब यह है कि जब इनकी नियुक्ति होती है जनता के द्वारा तो ये तीस पैंतीस साल के लिए परमानेंट नहीं होते, इन्हें हर पाँच साल बाद आके एग्ज़ाम देना होता है, जनता के बीच में एग्ज़ाम देना होता है। और अगर ये क्षेत्र का काम नहीं करते या ऐसे काम नहीं करते जिससे जनता के वोट ले सकें, तो पाँच साल बाद ये जनता इन्हें हरा देती है। अच्छा, जनता भी थोड़ी बहुत नहीं होती। एक पार्लियामेंट सीट में पंद्रह सोलह लाख वोट होते हैं, दस लाख वोट पड़ते हैं, ग्यारह लाख। तो हर तरह के लोग होते हैं उसमें, हर जाति और धर्म के लोग होते हैं, हर इकोनॉमिक स्टेटस के लोग होते हैं, हर तरह के लोग होते हैं। तो आ, ऐसा नेता ही होना आवश्यक है जो कि सब समाज के विभिन्न भागों का स्नेह पा सके और इलेक्शन जीत सके। अगर जीतेगा तो सत्ता पक्ष में बैठेगा, हारेगा तो विपक्ष में बैठेगा। तो इसका माने सत्ता पक्ष को कंट्रोल करने के लिए विपक्ष और विपक्ष को कंट्रोल करने के लिए सत्ता पक्ष, ये भी एक लोकतंत्र की मज़बूत कड़ी है। अच्छा, एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, प्रशासन अच्छा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, स्टेट मशीनरी अच्छा काम कर रही है कि नहीं कर रही है, लोकतांत्रिक रूप से चुने हुए सत्ता पक्ष के लोग और विपक्ष लोग के लोग अपना उत्तरदायित्व का निर्वहन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसको देखने का काम जर्नलिस्टों का है जो हुआ करता था और निर्भीक भाव से अपनी भावना को प्रकट किया करते थे। और आपको यही याद ही है 1977 में इंडियन एक्सप्रेस ने किस प्रकार से गोयनका साहब ने इंदिरा जी के खिलाफ फ्रंट खोला था और इंदिरा जी को सत्ता विमुक्त कर दिया था, क्योंकि उस समय फ्री प्रेस था और खुलेआम आलोचना होती थी और आलोचना को सहने की लोगों को आदत होती थी। तो ये जो सूचना पत्र थे, जो अखबार थे और जो टेलीविज़न मीडिया था, ये खुलेआम आलोचना करता था। और आलोचना किसकी करता था? आलोचना सत्ता पक्ष की करता था, क्योंकि विपक्ष तो है ही इसलिए क्योंकि उसे जनता ने सत्ता से हटा दिया। तो आलोचना होती थी सत्ता पक्ष की, जिससे उसके ऊपर अंकुश रहे, जिससे वो सही दिशा में चले।
अच्छा, इन सब में अगर मान लीजिए जर्नलिस्ट भी कोई अपनी सीमा को क्रॉस कर जाए, प्रशासनिक अधिकारी भी क्रॉस कर जाए और पार्लियामेंटेरियन भी अपनी लिमिट को क्रॉस कर जाए, तो इसको कंट्रोल करने के लिए जुडिशरी थी और जुडिशरी सर्वोपरि थी। अच्छा, जुडिशरी के अंदर भी ये नहीं कि एक कोर्ट से अगर आप हार गए या जीत गए, किस्सा वहाँ खत्म हो गया। लोअर जुडिशरी में हुआ, फिर आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पे गए, फिर आप हाई कोर्ट पे गए, फिर आप सुप्रीम कोर्ट पे गए, फिर आप अपील पे गए। इसका माने भारत के लोकतंत्र में इतनी अच्छी व्यवस्था की थी कि आप शासन की नीतियों के और शासन के कार्रवाई और आपके ऊपर लिए हुए एक्शन को अपील करने के लिए एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी का स्थान रखा गया था। तो चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो प्रशासन तंत्र हो, चाहे वो लोकतांत्रिक व्यवस्था हो और चाहे वो जर्नलिस्ट हो, ये एक दूसरे की खिला, एक दूसरे के प्रति ऐसा भाव रखते थे कि जिससे कि ये सब अंकुश में रहें और जनता के प्रति इनका जो निर्वहन है, कर्तव्य है, उसका निर्वहन करें। अब जो मोदी जी ने स्टेटमेंट दिया, वहाँ आते हैं। मोदी जी ने कहा कि ये चुनावी बॉन्ड हम लाए थे ब्लैक मनी को खत्म करने के लिए, और जिन्होंने इसे खत्म किया है या जो इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं वो ब्लैक मनी के जनरेशन का समर्थन कर रहे हैं। ये टिप्पणी माननीय मोदी जी ने किस पे की है? चुनावी बॉन्ड को असंवैधानिक हमने तो नहीं बताया, विपक्ष ने तो नहीं बताया, जर्नलिस्टों तो नहीं नहीं बताया, एडमिनिस्ट्रेशन ने तो नहीं बताया। चुनावी बॉन्ड को असंवैधानिक, गैरकानूनी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, बताया, और माननीय सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने बताया, सिंगल जज ऑर्डर भी नहीं है। न केवल उन्होंने इसको असंवैधानिक बताया, बल्कि यह कहा कि यह बिल्कुल गैरकानूनी है और इस पे मतलब एक तरह का बड़ा एक निर्णय जो कि बहुत दिनों से हमने नहीं सुना था कि सरकार द्वारा बनाई गई नीति को असंवैधानिक और गैरकानूनी बताया सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने। अब आपका मकसद कुछ भी था, सरकार का मकसद कुछ भी था, अगर देश की सर्वोच्च न्यायालय इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में यह निर्णय लेती है कि जो नीति आपने बनाई थी वो मेलाफाइडी थी और इस मेलाफाइडी इंटेंशन को छुपाने का प्रयास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया गया, क्योंकि चुनावी बॉन्ड के बारे में आप जानते हैं, यह कहा गया कि चुनावी बॉन्ड में पता नहीं चलेगा किसने किसको पैसा दिया। और अब माननीय मोदी जी कह रहे हैं कि इससे तो पता चल गया किसने किसको पैसा दिया, तो ये तो ट्रांसपेरेंट सिस्टम था। जबकि खुलेआम पहले यह कहा गया था, जो पूनम अग्रवाल एक पत्रकार हैं, जब उन्होंने बताया एक हजार रुपए का चुनावी बॉन्ड उन्होंने खरीदा, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ब्रांच हेड ने उनसे कहा कि ये नहीं पता चलेगा आपने इसे खरीदा है। और जब उन्होंने उसकी फोरेंसिक लैब में जाके जाँच कराई तो पता चला कि हाँ पता चल जाएगा, उसमें एक हिडन नंबर है जो कि अल्ट्रा वायलेट लाइट से देखा जा सकता है और ये पता चल सकता है किसने खरीदा और किसने भुनाया। इसको, इसके बारे में पता नहीं चलाया जा सकता। यही बात मोदी जी ने अपने साक्षात्कार में कही और यही बात स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट के सामने कही। उन्होंने कहा साहब ये बड़ा मुश्किल काम है, टैली करना बहुत मुश्किल काम है, तीन महीने का टाइम लगेगा। और जबकि जो पत्रकारों ने एनालिसिस की, जानकार विशेषज्ञों ने उसकी एनालिसिस की, उन्होंने कहा ये तो एक घंटे का काम है। खैर, सुप्रीम कोर्ट ने जब आदेश दिया कि 24 घंटे के अंदर इसको दीजिए, तो 24 घंटे के अंदर वो सारी की सारी सूचना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट में रख दी। इसका माने ये पता चलाना भी मुश्किल नहीं था कि किसने बॉन्ड खरीदा और किसने भुनाया, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसको छुपाने का प्रयास कर रहा था। दूसरी बात ये कि अगर ये चुनावी बॉन्ड का पैसा जो इकट्ठा किया गया, इस चुनावी बॉन्ड के पैसा इकट्ठा करने से ये पता चलता है कि किसने पैसा खरीदा, किसने बॉन्ड खरीदा और किसने भुनाया, और इसमें ऐसे तंत्र का पता चलता है कि जो आदमी को किसी आरोप में अरेस्ट किया गया, उस आदमी को धमकी देकर कि तुम्हें बेल नहीं देंगे अगर तुम हमसे समझौता नहीं करोगे, हमसे सहयोग नहीं करोगे, और अगर सहयोग करोगे तो तुम्हें बेल दे देंगे और तुम हमें चुनावी बॉन्ड में पैसा दे दो और चले जाओ। और राजनीतिक नेताओं से कहा गया कि तुम अगर भारतीय जनता पार्टी में आ जाओ तो तुम्हें कोई हम ईडी इंक्वायरी नहीं होगी, तुम अपना मस्त घूमना, और अगर नहीं हमारी पार्टी में आए या हमारी बात नहीं मानी तो तुम्हें हम ईडी के माध्यम से अंदर कर देंगे। तो मेरा प्रश्न यह है कि माननीय मोदी जी ने जब यह साक्षात्कार में कहा तो क्या उन्होंने माननीय सुप्रीम कोर्ट के लर्नेड जजेस के निर्णय के खिलाफ जाने की बात कही? और क्या एक, एक स्वस्थ लोकतंत्र में यह उचित है कि आप जो लोकतांत्रिक रूप से चुने हुए नेता हैं, आप सर्वोच्च नहीं है देश के अंदर, जनहित सर्वोच्च है। और जनहित की रक्षा करना और संविधान की रक्षा करना माननीय सुप्रीम कोर्ट का काम है। और आपके वकील भी वहाँ खड़े थे, स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया के वकील भी खड़े थे, वित्त मंत्रालय के वकील भी खड़े थे, अपोजिशन के वकील भी खड़े थे। और सब वकीलों की बात सुनकर लर्नेड जजेस ने यह निर्णय लिया कि ये जो नीति बनाई थी ये गैर कानूनी थी और असंवैधानिक थी। इसके बावजूद आप इस पर टिप्पणी कर रहे हैं और देश की जनता को ये बचा, बताने का प्रयास कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को इतना नहीं पता है कि ये ब्लैक मनी जनरेशन का नहीं बल्कि ब्लैक मनी को कर्ब करने का नीति थी। तो ये लोकतंत्र के लिए अच्छा संकेत नहीं है। जब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दे दिया, आपको शिरोधार्य करना चाह था, सिर झुका के उसको स्वीकार करना था। जैसे राम जन्मभूमि के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई सबूत नहीं है कि जो मस्जिद बनी थी वो मस्जिद तोड़ के, मंदिर तोड़ के बनी थी, लेकिन इसके बावजूद जनहित में हम निर्णय लेते हैं कि वो ज़मीन जो है राम जन्मभूमि को दे दी जाए और उसके थोड़ी दूर जाके दूसरी ज़मीन जो है वो मस्जिद को दे दी जाए। देश ने उसको स्वीकार किया क्योंकि देश देश के अंदर जनता शांति चाहती थी, सद्भाव और समभाव चाहती थी। उसी प्रकार से जिस दिन माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, निर्णय लिया था कि ये गैर कानूनी असंवैधानिक है, उसी दिन शालीनता ये होती कि माननीय प्रधानमंत्री महोदय ये कहते कि हाँ, जब सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय ले लिया है तो ये सारे पैसे सारी पार्टियाँ जिन्होंने ली हैं वो अपने लोगों को वापस करें और उसके बाद जो दबाव के अंदर इसका दुरुपयोग करके लोगों से पार्टी ज्वाइन कराई गई है या उनसे स्टेटमेंट दिलाए गए हैं, उनकी भी हम ईडी से और एसआईटी से इंक्वायरी कराएँगे और इस पे आगे काम होगा। ये तो हुई चुनावी बॉन्ड की बात। इसके अलावा PM care fund, PM care fund basically जब हम लोगों से पैसा मांगा गया था तो ये कहा गया था कि एक पीएम केयर फंड का मतलब होता है, हम समझते थे कि ये पीएम केयर फंड जो है एक सरकारी फंड है, लेकिन अब जब पैसा इकट्ठा हो गया उसके बाद बताया गया तो सरकारी फंड नहीं है, ये तो प्राइवेट फंड है और इसका ऑडिट नहीं होगा। किससे पैसा लिया, किसको पैसा दिया है, किसी को पता ही नहीं चलेगा। और इसी में क्या इस प्रकार का घालमेल नहीं है जैसा कि चुनावी बॉन्ड में है? क्या इसमें विदेशी शक्तियों का पैसा है? क्या इसमें दुष्ट लोगों का पैसा है? क्या इसमें देशद्रोहियों का पैसा है? क्या इसमें पाकिस्तानियों चीनियों का पैसा है? क्या इसमें ललित मोदी, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी का पैसा? हमें नहीं पता किसका पैसा है। लेकिन क्या ये पता नहीं होना चाहिए देश की जनता को कि चुनावी बॉन्ड में जैसे पता चला कि जो लोग जेल गए थे उन्होंने चुनावी बॉन्ड में पैसा दिया और वो छूट गए, क्या उसी तरह का घपला पीएम केयर फंड में तो नहीं है? तो क्या माननीय सुप्रीम कोर्ट को स्वतः संज्ञान लेकर पीएम केयर फंड की भी जाँच नहीं करा देनी चाहिए और एक एसआईटी गठित नहीं कर देनी चाहिए?
जिससे देश की जनता को जो लोकतंत्र के अंदर सबसे बड़ी चीज़ होती है कि ट्रांसपेरेंसी हो, क्या वो ट्रांसपेरेंसी की आवश्यकता नहीं है? इसके अलावा जब जर्नलिस्ट, जर्नलिज्म को, अखबारों को, टेलीविज़न को आपने सरकारी अनुदान से, सहयोग से, आर्थिक मदद से बिल्कुल विपक्ष की तरफ़ उसका मुँह मोड़ दिया है प्रश्न पूछने के लिए, और सत्ता पक्ष से पक्ष वो प्रश्न नहीं पूछना चाहते। विपक्षी दलों को आपने ईडी और सीबीआई के माध्यम से उनका मुँह बंद कर दिया है। और प्रशासन को क्योंकि अपने ट्रांसफ़र पोस्टिंग का मसला होता है, इसलिए वो आपके अधीन आ गए और एक ही संस्था जो बची थी न्यायालय की, आप उसके ऊपर भी टिप्पणी करने लगे, आप उनके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह उठाने लगे, ऐसे एज if आप जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के इतने जजेस से ज़्यादा बुद्धिमान हैं। अरे अगर इतनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी थी और इतना ज़्यादा बिल्कुल उसमें उचित था वो, और ब्लैक मनी को खत्म करने के लिए ये चुनावी बॉन्ड बनाए गए थे, तो आपके वकील वहाँ तो खड़े थे, बड़े बड़े वकील खड़े थे, हरीश साल्वे साहब जैसे लोग खड़े हुए थे। क्या वो कन्विंस नहीं कर पाए? और अगर कन्विंस नहीं कर पाए तो ये तो लॉजिक आप हमेशा लेते हैं, अगर कोई शिकायत है तो सुप्रीम कोर्ट चले जाइए, हाई कोर्ट चले जाइए, गए तो थे और सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दे दिया। लेकिन वो जो ब्लैक मनी है, वो जो गैर कानूनी नीति बनी थी जिसके माध्यम से ये वसूली हुई थी, वो पैसा तो अभी भी मार्केट में है और चुनाव में उपयोग हो रहा है, तो क्या उचित है अगर आप ब्लैक मनी को खत्म करना चाहते हैं? अच्छा, दूसरी बात यह है कि क्या नीति बनाने पे किसी सरकार को या सरकारी अधिकारियों को दंड किया दिया जा सकता है? कंपेयर करते हैं, दिल्ली सरकार ने शराब नीति बनाई, केंद्र सरकार ने चुनावी बॉन्ड की नीति बनाई। शराब नीति जो बनाई उसको वापस ले लिया, चुनावी बॉन्ड को वापस नहीं लिया, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि असंवैधानिक और गैर संवैधानिक है, गैर कानूनी है। गलत शराब नीति बनाने के लिए आप मंत्रियों को जेल भेज रहे हैं, अधिकारियों को जेल नहीं भेज रहे, मंत्रियों को जेल भेज रहे हैं, एलजी साहब को नहीं भेज रहे हैं, केवल मंत्रियों को भेज रहे हैं। लेकिन जिस नीति को, चुनावी बॉन्ड को सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी बता दिया, उस गलत नीति बनाने के लिए, असंवैधानिक नीति बनाने के लिए, गैर कानूनी नीति बनाने के लिए आप केंद्र सरकार के अधिकारियों को और मंत्रियों को जेल क्यों नहीं भेज रहे? आप कैबिनेट को जेल क्यों नहीं भेज रहे? इसका मतलब यह है कि आप ट्रांसपेरेंसी नहीं चाहते। आप ये चाहते हैं, जैसा तानाशाही में होता है, कि जुडिशरी भी आपके मातहत आ जाए, एडमिनिस्ट्रेशन भी आपके मातहत आ जाए, जर्नलिज्म जो पत्रकारिता है वो भी आपके मातहत आ जाए, और आप निरंकुशता से देश के अंदर शासन करें।
जो भी आपके खिलाफ बोले, जर्नलिस्ट बोले तो उन्हें जेल भेज दो, प्रशासनिक अधिकारी बोले उन्हें जेल भेज दो, जुडिशरी बोले तो अपने सूचना तंत्र के माध्यम से उन्हें बदनाम कर दो। जबकि हिंदुस्तान के 99 परसेंट लोगों का विश्वास आज की तारीख में अगर हिंदुस्तान में किसी पे है तो जुडिशरी पे है। और जुडिशरी के द्वारा इतनी सुनवाई करने के बाद जबकि जुडिशरी की हर बात सिद्ध हुई, जो स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया के वकील ने कहा, जो स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया ने कहा, वो सारी बातें गलत सिद्ध हुई। इससे तो ये पता चलता है कि जैसे आम आदमी पार्टी के मंत्रियों को गलत शराब नीति, जो आपके हिसाब से गलत शराब नीति थी, जिसको उन्होंने वापस ले लिया, उनको जेल भेजा जा सकता है तो गलत चुनावी बॉन्ड की नीति बनाने के लिए आपके अधिकारियों को और मंत्रियों को जेल क्यों नहीं भेजा जा सकता? और आप पीएम केयर फंड, अगर आप ब्लैक मनी को कर्व करना चाहते हैं तो पीएम केयर फंड की जाँच क्यों नहीं करा देते? उस पर एसआईटी गठित क्यों नहीं कर देते? अगर आप ट्रांसपेरेंसी चाहते हैं, पनामा पेपर में जिनके नाम आए थे, स्विस बैंक में जो पैसे के नाम आए थे, किस किस के पैसे हैं, वो केंद्र सरकार के पास है? आपने क्या उन पर कोई एक्शन लिया? नोटबंदी हुई, उस समय लोगों ने लाखों करोड़ों रुपए जमा कराए, क्या किसी पे कोई एक्शन हुआ? क्या जो एक माननीय सुप्रीम कोर्ट की जज ने कहा कि जो नोटबंदी थी वो एक प्रकार का ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने का एक तरीका था जिसमें लाखों करोड़ों गरीब लोगों को परेशानी हुई। आपने क्या उसमें एसआईटी कराई? क्या किसी को दंड मिला? क्या जो देवेंद्र सिंह, जो एक पुलिस अधिकारी हुआ करता था जम्मू एंड कश्मीर में, जब पुलवामा का अटैक हुआ था और उसको अरेस्ट किया गया था, उसको बेल देके छोड़ दिया गया था, क्या कोई कार्रवाई हुई, कोई इंक्वायरी हुई कि आरडीएक्स कैसे आया, कौन लाया और देवेंद्र सिंह की उसमें क्या संलिप्तता थी और हमारे वीर जवानों की शहादत क्यों हुई, क्या आपने पता चलाया? तो मुझे ऐसा लगता है कि कुछ माननीय मोदी जी ने जो कहा, उसे मुझे यह संशय होता है कि अब प्रशासन को, जर्नलिज्म को, अपोजिशन को कंट्रोल करने के बाद अब सत्ता पक्ष चाहता है कि वो न्यायपालिका को भी कंट्रोल कर ले। और न्यायपालिका को ये सतर्क हो जाना चाहिए। मैं राय देने वाला कौन होता हूं, मुझसे ज्यादा बुद्धिमान लोग हैं, लेकिन अगर देश में लोकतंत्र नहीं बचेगा, संविधान नहीं बचेगा, तो ये कोर्ट्स भी नहीं बचेंगे। फिर वही राजाओं का जमाना आएगा, दंड लेके बैठेगा, मुकुट लगा के राजा बैठेगा और जो कह देगा वो फाइनल होगा, और जिसका चाहेगा गर्दन उड़ा देगा, जिसको चाहेगा फांसी दे देगा। लेकिन हम देश के अंदर लोकतंत्र चाहते हैं, देश का संविधान चाहते हैं, देश के अंदर ये व्यवस्था जो एक दूसरे को काउंटर करती हैं, कंट्रोल करती हैं, उनको चाहते हैं। इसलिए मेरा निवेदन है कि माननीय मोदी जी, आप देश के चुने हुए प्रधानमंत्री हैं, दो महीने तक आप प्रधानमंत्री हैं, अगर उसके बाद जीते तो रहेंगे, नहीं तो नहीं रहेंगे। कृपा करके ये जो संवैधानिक संस्थाएँ बनी हुई हैं और जो व्यवस्था बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने बनाई थी, इसको न तोड़ें। अगर आप तोड़ेंगे तो इसका पूरा हानि है, इसका जो दंड है पूरा देश भुगतेगा, हमारी अगली पीढ़ियाँ भुगतेंगी, हम भी भुगतेंगे, आप भी भुगतेंगे। इसलिए जो बनी बनाई संस्थाएँ हैं इन्हें न तोड़ें। सम्मान से लोकतांत्रिक लोग अपने हिसाब से डेमोक्रेटिक जो पॉलिटिकली एक्टिव लोग हों अपना काम करें, जो जर्नलिज्म है वो अपना काम करे, एडमिनिस्ट्रेशन अपना काम करे, जुडिशरी अपना काम करे और एक दूसरे को कंट्रोल करते रहे जिससे कोई निरंकुश ना हो। तो ये जो साक्षात्कार दिया था माननीय मोदी जी ने, जो कहा था जुडिशरी पे एक प्रकार का कटाक्ष था और एक प्रकार की टिप्पणी थी, ये मेरा मत था कि उचित नहीं था उनके द्वारा कहना। आप लोगों का क्या मत है, आप क्या कहना चाहते हैं, अपनी टिप्पणी से, अपने कमेंट से मुझे बताइएगा। बहुत बहुत आभार, नमस्कार और प्रणाम।